हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम डिस्कस करेंगे Reimer Tiemann reaction. और Reimer Tiemann reaction जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये फिनॉल टॉपिक की रिएक्शन है और इस रिएक्शन में इंटरमीडिएट कार्बीन बनता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर अपन देखें जो रिएक्शन है ये फिनॉल की रिएक्शन है और फिनॉल की रिएक्शन अगर कराई जाती है किससे, C H C L three in the presence of basic medium. So C H C L three in the presence of basic medium, तो जो प्रोडक्ट यहाँ पे बनता है that is ortho and para substituted product. तो एक तो ये बनता है ऑर्थो पोजीशन पे सी एच ओ आ जाता है और स्टूडेंट्स यहाँ पर ऐसा एक और प्रोडक्ट बनता है जिसमें पैरा पोजीशन पर सी एच ओ आ जाता है। तो ऑर्थो पोजीशन पर जो प्रोडक्ट बन रहा है सी एच ओ जो यहाँ पर आ रहा है, इस कंपाउंड को हम बोलते हैं सैलिसैल्डिहाइड। और जो रिएक्शन है इसमें यही ऑर्थो जो प्रोडक्ट है यही मेजर प्रोडक्ट होता है। इस प्रोडक्ट को हम बोलेंगे पैरा हाइड्रोक्सी पैरा हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड। ये इस रिएक्शन का माइनर प्रोडक्ट होता है और ये जो प्रोडक्ट है this is ortho hydroxy benzaldehyde, ये इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट है। ठीक है, ये रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें इंटरमीडिएट कार्बीन बनता है और इसका मैकेनिज्म भी कई बार जो है एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि पूछा जाए। यहाँ पर अगर आप देखोगे जो ऑर्थो प्रोडक्ट है इसमें इंट्रा मॉलिक्यूलर एज बॉन्डिंग होती है। क्या होती है? इंट्रा मॉलिक्यूलर एज बॉन्डिंग। और ये बहुत बड़ा रीजन है कि ये जो प्रोडक्ट है ये क्या रहता है, मेजर प्रोडक्ट होता है। ठीक है, इसमें क्या होती है, इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। अब यहां से आपको देखने से समझ में आ रहा होगा कि जो फिनॉल है ये एसिडिक है और in the presence of base ये H यहां से जा सकता है। दूसरी बात, C H C L three chloroform की बेस के साथ रिएक्शन और बेस के साथ रिएक्शन ये भी एसिड बेस रिएक्शन हो सकती है। तो स्टूडेंट्स एक एक करके हम स्टेप बाय स्टेप इसको डिस्कस करते हैं। पहले Reimer Tiemann reaction को और फिर मिसलेनियस Reimer Tiemann reaction को डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट सी एच, इसका मैकेनिज्म हम देखते हैं। सो C H C L three ये एसिडिक नेचर शो करता है। यहां पर देखिए जो H है ये एसिडिक है और अगर बेस के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये H plus के फॉर्म में यहां से चला जाएगा और यहां पर बन जाएगा C C L three negative और H two O। तो बेस ने क्या किया, यहां से H plus को निकाल लिया। अब देखिए कि यहां पर जो कार्बेनायन है उसमें क्लोरीन तीन तीन ग्रुप्स हैं, ठीक है, जो एसोसिएटेड है, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होने के कारण इस कार्बेनायन की स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं, और यही रीजन है कि यहां से H प्लस आसानी से चला जाता है। ठीक है, एक बार ये बन जाता है तो जो कार्बेनायन है वहां से Cl माइनस लीविंग ग्रुप की तरह चला जाता है और इस फॉर्म में ये कन्वर्ट हो जाता है। ये भी एक तरीके का इंटरमीडिएट है और इस इंटरमीडिएट को हम बोलते हैं dichlorocarbene. So this intermediate is known as what? Dichlorocarbene, right. अब जो डाइक्लोरोकार्बीन है ये एक तरीके से इलेक्ट्रोफाइल भी है, क्योंकि यहाँ पे ऐसे डब्बे डब्बे बनाए हुए हैं, एक लोन पेयर है, एक वेकेंट ऑर्बिटल है, तो ये अपने आप में एक इलेक्ट्रोफाइल है। अब जब हम रिएक्शन सोचते हैं कि क्या हो सकता है फिनॉल पर, तो फिनॉल मॉलिक्यूल में O से एसोसिएटेड है H एटम, और जो बेस है वो यहाँ से H प्लस को एलिमिनेट करके ले जाता है। आप जानते ही हो कि छोटा एटम है, बेबी एटम है, ये बेस है, बेबी को बेस पसंद है, और यहाँ से H प्लस को एलिमिनेट करके हम ये बना लेंगे फिनॉक्साइड आयन। तो O पर आ जाएगा negative charge after elimination of H plus, ये बन जाएगा। ठीक है, इस आयन को हम बोलते हैं phenoxide ion. So this ion is phenoxide ion. अब जो फिनॉक्साइड आयन है इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है, और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में O पर नेगेटिव चार्ज ऑर्थो और पैरा पर क्या होगा, रेजोनेंस करके आ सकता है। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता रहा हूं कि ये काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसकी सारी स्टेप्स इंपॉर्टेंट है, मैकेनिज्म काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसको क्या करें आप लोग खुद से लिख करके देखें। जैसे कि मैं आप लोगों को ऑर्थो पोजीशन वाला प्रोडक्ट बना के बताऊंगा, पैरा प्रोडक्ट जो है वो आप खुद से लिख करके देखें, वही आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा, प्रैक्टिस भी होगी और कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा, राइट। तो जो एनायन यहाँ पे ऑर्थो पर आया है ये रेजोनेंस करके कहाँ चला जाएगा, पैरा पोजीशन पर चला जाएगा। और इस तरीके से मैं बोल सकता हूं कि जो माइनस चार्ज है या जो कार्बेनायन है ये ऑर्थो पैरा ऑर्थो पर ऑसिलेट करता रहेगा। दैट मीन्स जो ओ पर नेगेटिव चार्ज है वो ऑर्थो और पैरा को क्या बना देगा, इलेक्ट्रॉन रिच बना देगा। सो, एक पॉइंट तो ये था कि बेस की जो रिएक्शन थी, ठीक है, बेस की रिएक्शन फिनॉल के साथ हो सकती है और फिनॉल के साथ में क्या होगा, फिनॉक्साइड आयन बनेगा, रेजोनेंस स्टेबलाइज। और दूसरी रिएक्शन C H C L three की के ओ एच के साथ हो सकती है और के ओ एच के साथ H प्लस निकल करके कार्बेनायन बनेगा जो सी एल माइनस के निकलने से कार्बीन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखो ये अपने आप में एक नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, न्यूक्लियोफाइल है, और ये अपने आप में एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट पार्टिकल है, इलेक्ट्रोफाइल है। और हम जानते हैं कि जो न्यूक्लियोफाइल है उसकी रिएक्शन इलेक्ट्रोफाइल के साथ हो सकती है और हमें करानी है, राइट। तो जो नेक्स्ट स्टेप होगा इसमें फिनॉक्साइड आयन की जो रिएक्शन है, so we have phenoxide ion, और इसकी रिएक्शन हम करवा सकते हैं किससे, डाइक्लोरोकार्बीन से, ठीक है, एज एन इलेक्ट्रोफाइल इस पे रिएक्शन होगी। और यही रिएक्शन की क्या होती है, स्लो स्टेप भी होती है। अभी हम डिस्कस करते हैं कि ऐसा क्यों होता है, ध्यान दीजिए। तो हमने इन दोनों की रिएक्शन करवाई जिसमें इसने लोन पेयर डोनेट किए कार्बन के वेकेंट ऑर्बिटल में और एक कार्बन और कार्बन नया बॉन्ड बन गया। तो एक एक और फीचर है इस रिएक्शन का कि इसमें नया बॉन्ड बनता है कार्बन और कार्बन के बीच में इस तरीके से, और यहां पर लोन पेयर प्रेजेंट होने के कारण इस पर आ जाता है नेगेटिव चार्ज। अब ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स कि ये एक ऐसा आयन था जिसका नेचर था अरोमेटिक। सो इसका जो नेचर था ये था अरोमेटिक, और ये कन्वर्ट हो गया ऐसे आयन में जिसका नेचर क्या है, नॉन अरोमेटिक। तो अपने आप में ये स्लो प्रोसेस होगी क्योंकि स्टेबिलिटी इससे क्या हो रही है, डिक्रीज कर रही है। एक एरोमेटिक आयन नॉन एरोमेटिक में कन्वर्ट हो रहा है, that means there will be a decrease in stability, right. तो इस प्रोसेस को या इस स्टेप को हम बोल सकते हैं आरडीएस, या क्या बोल सकते हैं इसको, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। और इस प्रोसेस से अब हम ध्यान से देखें कि ये दोबारा एरोमेटिसिटी कैसे गेन कर सकता है। इस कार्बन की एक वैलेंसी H से भी सेटिस्फाई हो रही है, और अगर हम यहां से H प्लस को निकाल दें तो दोबारा इस पर लोन पेयर आ जाएगा, और लोन पेयर आ जाएगा तो कॉन्जुगेशन में चला जाएगा, क्योंकि लोन पेयर यहां आएगा, सी डबल बॉन्डों के साथ रेजोनेंस शो करने लगेगा और दोबारा ये एरोमेटिक हो जाएगा। और ये जो H प्लस यहां से निकलेगा ये कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है, यहीं से जाकर के बॉन्ड भी बना सकता है। तो ये इसकी नेक्स्ट स्टेप है, ध्यान दीजिए कैसे यहां से जो H प्लस है हम निकाल लें और ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पर माइग्रेट करा दें, राइट। तो इस तरीके से अगर हम इसको माइग्रेट कराते हैं या H प्लस को यहां से निकालते हैं तो क्या होगा, कार्बन एटम पर जिससे H जुड़ा हुआ है इस पर तो आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, और जो H यहां से निकला है वो कार्बन से, एडजेसेंट कार्बन से जुड़ जाएगा, लाइक दिस, ये बन जाएगा। अंडरस्टूड। तो यहां से हम H प्लस निकाल लें, H प्लस निकालने से इस कार्बन आयन से जोड़ दें तो यहां आ जाएगा C H C L C L, और कार्बन आयन जो होगा वो C डबल बॉन्डों के साथ रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा। अब इस कार्बन आयन का हम C डबल बॉन्डों के साथ क्या बना सकते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं लाइक दिस। और हम हमें समझ में भी आ रहा है कि दोबारा ये अरोमेटिक बन चुका है। तो ये वाली जो स्टेप है पहली वाली जिसमें ये एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक जा रहा था, ये तो है आरडीएस क्योंकि स्टेबिलिटी कम हो रही है, एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक जाएगा तो स्टेबिलिटी ऑब्वियसली कम होगी। लेकिन जब ये नॉन एरोमेटिक से वापस एरोमेटिक बनेगा तो ये वाली स्टेप क्या होगी, फास्ट होगी।
क्यों? क्योंकि इसमें दोबारा से अरोमेटिसिटी क्या हो रही है, रीगेन हो रही है। तो स्टूडेंट्स यही जो प्रोसेस होती हैं ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस कहलाती हैं। यहाँ पर हमने एक्चुअली देखा जाए तो H को हटा दिया है और उसकी जगह पे इस ग्रुप को लगा दिया है, तो ये एक तरीके का सब्स्टिट्यूशन भी है और इस सब्स्टिट्यूशन में हम H की जगह पे ये ग्रुप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अभी हमारा जो मीडियम है वो बेसिक है और बेसिक मीडियम होने के कारण यहां पर क्या होगा, आगे दो Cl ग्रुप्स यहां पे प्रेजेंट है। मैं इसको ट्रिक से भी बता सकता हूं कि अगर आपके पास में बेसिक मीडियम है, मतलब न्यूक्लियोफाइल OH माइनस प्रेजेंट है और जो यहां पर दो Cl ग्रुप्स हैं ये लिविंग ग्रुप हैं, तो OH माइनस एक एक करके इनको क्या कर दे, हटा दे और एक कार्बन पे दो OH आ जाएं और वाटर मॉलिक्यूल का लॉस करा दें, ठीक है। तो वो एक तरीका है, वो एक ट्रिक है जिससे हम कर सकते हैं। दूसरा तरीका है जो एक्चुअल मैकेनिज्म है वो हम देख लेते हैं। यहां पर क्या होगा कि जो OH माइनस है ये Cl को हटा देगा और इस तरीके से SN2 सब्स्टिट्यूशन यहां पर हो जाएगा, nucleophilic substitution second order, nucleophile OH minus will replace Cl minus, ठीक है, ये बना लेगा। तो अब अगर मान लीजिए कि ये बन गया है तो अब हमें दोबारा OH माइनस की जरूरत होती नहीं है, ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन पर डोनेट करता है जिससे Cl माइनस अपने आप यहां से चला जाता है। और अगर ऐसा होता है तो यहां पर बन जाएगा O नेगेटिव, यहां पर आ जाएगा C H double bond O H with positive charge और Cl माइनस यहां से बाहर हो जाएगा लाइक दिस, ठीक है। तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा और O पर आ जाएगा स्लाइट पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, फॉर्मल चार्ज। अब ये जो H प्लस है यहां से निकल जाएगा जिससे कि ऑक्सीजन न्यूट्रल हो जाए और ये H प्लस जाकर के इस O नेगेटिव से जुड़ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर अगर आप ध्यान दोगे तो इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं रिएक्शन मैकेनिज्म को। तो यहां पर तो आ जाएगा OH और क्योंकि यहां से O से H प्लस चला जाएगा तो यहां पर आ जाएगा C double bond O H, ठीक है। और यहां से हमने जो Cl माइनस बनाया जो यहां से रिलीज हुआ था उसको हम बाहर कर सकते हैं। तो अगर ये तो हुआ एक्चुअल मैकेनिज्म। दूसरा तरीका यह है कि आप इसको सिंपल तरीके से भी कर सकते हो कि दो Cl हैं तो दो OH आ जाए, Cl हट जाए, यहां से भी Cl हट जाए, OH आ जाए, एक कार्बन पे दो OH हैं, वाटर का लॉस करा दीजिए और एल्डिहाइड बना दीजिए। तो ये एक और तरीका हुआ जिससे हम इस रिएक्शन को देख सकते हैं। बट देखो ये वाला जो प्रोडक्ट है ये मेजर प्रोडक्ट है। वाई मेजर प्रोडक्ट? क्योंकि देखो ऐसा है कि एक तो इसमें एज बॉन्डिंग हो रही है जैसे कि मैंने आपको बताया, इसको हम बोलते हैं intramolecular H bonding, intramolecular H bonding हो रही है।
और इसको चिलेशन भी कहते हैं। वाई चिलेशन? क्योंकि इसमें साइक्लाइज साइक्लिक रिंग बन रही है एज बॉन्डिंग की वजह से, so that is chelation also. But दूसरा पॉइंट ये भी है कि दो ऑर्थो पोजीशन है, एक ये भी ऑर्थो है, ये भी ऑर्थो है, तो दो ऑर्थो पोजीशन है, एक ये वाली एक ये वाली, और एक पैरा पोजीशन है। तो कोलिजन फ्रीक्वेंसी भी ऑर्थो की ज्यादा होगी, there will be two ortho positions and one para position. तो जब ये C double bond sorry dichlorocarbene की रिएक्शन होगी तो एक ही पैरा है यहां पर और दो ऑर्थो हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन भी फास्ट होगा किस पर, ऑर्थो पर, ठीक है। तो ये दोनों कारण के चलते हम ये बोल सकते हैं कि जो ऑर्थो प्रोडक्ट है वो मेजर बनता है। इसका मैंने आप लोगों को मैकेनिज्म बना के बता दिया, इसका मैकेनिज्म आप लोग खुद बनाएंगे, ठीक है, ये खुद बनाएंगे आप लोग। So this is about the Reimer Tiemann reaction, जिसमें हमने बहुत सिंपल बात करी किसकी, फिनॉल की रिएक्शन C H C L three और के ओ एच के साथ। अब क्वेश्चंस क्या क्या इसमें आ सकते हैं, क्वेश्चन ये आ सकते हैं, सिंपल क्वेश्चन, दोनों में से कौन सा प्रोडक्ट मेजर है, सैलिसाइल्डिहाइड क्या है, ठीक है, सैलिसाइल्डिहाइड का स्ट्रक्चर, इंटरमीडिएट क्या है। सो इंटरमीडिएट यहां पर यह है डाइक्लोरोकार्बिन, ये भी क्वेश्चन आ चुका है कि reimer tiemann reaction में जो इंटरमीडिएट बनते हैं वो क्या बनते हैं। इसके अलावा ये सारे इंटरमीडिएट भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है, ये सारे इंटरमीडिएट भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है कि क्या क्या इंटरमीडिएट हैं जो reimer tiemann reaction के हैं जो बनते हैं, ठीक है। तो ये सारा अगर आपको मैकेनिज्म लिखना आ जाएगा तो फिर आप लोगों के लिए काफी ईजी हो जाएगा, ठीक है। इसी से मिलती जुलती एक रिएक्शन और है जिसे हम बोलते हैं miscellaneous Reimer Tiemann reaction. Miscellaneous Reimer Tiemann. So in miscellaneous Reimer Tiemann reaction, actually ये reimer tiemann तो नहीं है बट इसका मैकेनिज्म सेम reimer tiemann जैसा है, इसलिए हम इसको इस तरीके से पढ़ रहे हैं मिसलेनियस reimer tiemann. तो स्टूडेंट्स हमारे पास अगर एक साइक्लोपेंटाडाइन है इस तरह से, जैसा कि एग्जाम में पूछा भी जाता है, और सेम रिएक्शन अगर हम कराते हैं किससे, C H C L three और के ओ एच के साथ, तो यहां पर फाइव मेंबर रिंग से ये कन्वर्ट हो जाता है सिक्स मेंबर रिंग में इस तरह से, और जो प्रोडक्ट बनता है वो ये बनता है, and this product is chlorobenzene. So this compound is chlorobenzene. Again यहां पर आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो एक कंपाउंड था साइक्लोपेंटाडाइन, ठीक है, इस कंपाउंड का नाम है साइक्लोपेंटाडाइन, और साइक्लोपेंटाडाइन जो है ये एक नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है, this compound is non aromatic, और ये कन्वर्ट किस में हुआ, एक क्लोरोबेंजीन में, जो कि क्या है, एक एरोमेटिक कंपाउंड है। तो यही इसकी खास बात है कि एक नॉन एरोमेटिक कंपाउंड से क्या बनाने जा रहे हैं हम, एरोमेटिक। बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर नॉन एरोमेटिक एरोमेटिक हमको पत, पता बिल्कुल नहीं है। दूसरी बात, रिएक्शन मैकेनिज्म नहीं पता है, तो ये उन बच्चों के लिए है जो अभी एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है, जेईई मेंस का जो एग्जाम देने जा रहे हैं या जो नीट का एग्जाम देने जा रहे हैं, उन बच्चों के लिए जो रिवीजन करना चाहते हैं कुछ रिएक्शंस का, तो उनके लिए ये टॉपिक है, सभी के लिए नहीं है, ठीक है। तो C H C L three और के ओ एच की रिएक्शन अपन देखते हैं। अब मेरे ख्याल से ये वाली स्टेप सब लोगों को याद ही हो गई होगी, C H C L three in the presence of base. तो बेस की प्रेजेंस में जब हम रिएक्शन को कराते हैं तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, एच टू ओ, और किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी सी एल थ्री माइनस में। इसके बाद हमने बना ही लिया कि सी एल माइनस यहां से चला जाएगा और क्या बन जाएगा, डाई क्लोरोकार्बीन बन जाएगा, लाइक दिस, इलेक्ट्रोफाइल। तो ये वाली स्टेप मुझे लगता है कि अब सबको याद ही हो गई होगी, अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस भी किया था। ये एसिडिक एच है, कार्बनायन बनेगा, लिविंग ग्रुप की तरह सी एल माइनस जाएगा, और जो इंटरमीडिएट है वो कॉमन है रिएक्शन में, और इस इंटरमीडिएट का नाम है dichlorocarbene. So this intermediate is dichlorocarbene. अब एक और बात है कि जो हमने साइक्लोपेंटाडाइन लिया है, इसमें जो कार्बन एटम ये प्रेजेंट है, इन पर जो एच एसोसिएटेड है, ठीक है, ये एसिडिक हाइड्रोजन है, और in the presence of base क्या होगा, यहां से एसिडिक हाइड्रोजन हम निकाल सकते हैं, और जो कार्बनायन हम यहां पे बनाएंगे that will be what, resonance stabilised aromatic system बन जाएगा। तो ये भी एक कारण है कि जैसे हमने कोई बेस लिया, यहां से एच निकाला, तो जो कंपाउंड बन रहा है वो नॉन एरोमेटिक से क्या बन जा रहा है, एरोमेटिक बन जा रहा है, ठीक है। और यही रीजन है कि यहां पर हमने जो बेस लिया उससे हम इस H प्लस को निकाल लेंगे। अब देखो ये जो एरोमेटिक कंपाउंड या एनायन बना है, दिस इज ए न्यूक्लियोफाइल, और जो डाइक्लोरोकार्बिन है ये क्या है, ये एक इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है। तो यहां पर अगर अपन देखें नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, तो हमारे पास यहां पर एक न्यूक्लियोफाइल है, एरोमेटिक है ये, और डाइक्लोरोकार्बिन है जो इलेक्ट्रोफाइल है। तो स्टूडेंट्स यहां पर ये जो डाइक्लोरोकार्बिन है ये अल्कीन से जाकर के ऐड हो जाता है, और इस तरीके से जैसे आपने अल्कीन पे रिएक्शन पढ़ी है, एक एंड पे इलेक्ट्रोफाइल और एक एंड पर न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाता है, तो इस तरीके से साइक्लिक थ्री मेंबर रिंग यहाँ पे बन जाती है, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि कोई भी अगर अल्कीन है तो उस पर एक तरफ इलेक्ट्रोफाइल जुड़ जाता है और एक तरफ न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाता है, ठीक है। अब आप लोग बोलोगे कि सर ये इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल यहां कैसे आया, तो वो आया कैसे, कार्बीन से आया। कार्बीन में देखो एक वेकेंट ऑर्बिटल है और एक लोन पेयर है, ठीक है। तो इस एंड से ये बन जाएगा इलेक्ट्रोफाइल और इस एंड से बन जाएगा न्यूक्लियोफाइल, और इस तरीके की साइक्लिक थ्री मेंबर रिंग यहां पे बन जाएगी, बननी चाहिए।
ठीक है, जैसे कि मैंने यहां पे बनाया है, पाई बॉन्ड से रिएक्शन कराई डाइक्लोरोकार्बिन की और थ्री मेंबर साइक्लिक रिंग मैंने यहां पे बना लिया। ठीक है, ये तो बात हुई किसकी, एडिशन की। कुछ बच्चों का ये डाउट भी आता है, देखो मुझे इतने टाइम हो गया पढ़ाते हुए तो मैं थोड़ा समझता हूं कि स्टूडेंट के मन में क्या क्या डाउट आ सकते हैं। दूसरे कुछ स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट आता है कि सर जब यहां पे ऑलरेडी लोन पेयर है और डाइक्लोरोकार्बिन हमने लिया हुआ है तो आप इसकी एडिशन रिएक्शन इससे क्यों नहीं करा देते हैं। ठीक है, तो हम ये प्रोसेस भी करा सकते हैं, नया कार्बन कार्बन बॉन्ड यहां पे बन तो जाएगा, बट ये एक नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है। क्या है ये? एक नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है और इसमें दोबारा से एरोमेटिसिटी आ पाना भी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, इसीलिए ये प्रोसेस मत कराओ। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये ये क्यों कराया, क्योंकि इसमें दोबारा एरोमेटिसिटी रीगेन हो सकती है। कैसे हो सकती है मैं बताता हूं। मैं ये समझ में आ गया होगा कि ये था एरोमेटिक आयन, इससे क्या बन गया नॉन एरोमेटिक, और कोई स्कोप नहीं दोबारा एरोमेटिसिटी गेन करने का। ठीक है, sp3 कार्बन ये बन गया तो ये नॉन एरोमेटिक हो गया। लेकिन जो हमने ऊपर बनाया है जिसमें हमने पाई बॉन्ड पर डाइक्लोरोकार्बिन का एडिशन करवाया है, यहां पर इसकी एरोमेटिसिटी दोबारा रीगेन हो जाती है और यही कारण है कि ये रिएक्शन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको थोड़ा सा समझने के लिए मैं इसमें मार्किंग कर लेता हूं। ठीक है, छह कार्बन की मैंने मार्किंग कर ली। अब इन छह कार्बन एटम्स में वन के और टू के बीच में तो डबल बॉन्ड पहले से ही है। ठीक है, अब क्या होगा, ये लोन पेयर डोनेट होगा तो थ्री और फोर के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। ठीक है, एक नया बॉन्ड आ जाएगा, पाई बॉन्ड आ जाएगा और ये बॉन्ड जो है ब्रेक हो जाएगा। इसका रीजन ये भी है कि कार्बन की तो वैलेंसी पूरी हो गई, एक पाई बॉन्ड बना थ्री और फोर के बीच में पाई बॉन्ड बनने से कार्बन की वैलेंसी तो पूरी हो गई, और ये जो रिंग थी थ्री मेंबर की, ये हाईली स्ट्रेन्ड रिंग थी और इस वजह से ये रिंग क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है। और ब्रेक होने से जब फोर और सिक्स के बीच का बॉन्ड टूट जाता है तो पांच नंबर का कार्बन भी रिंग का पार्ट बन जाता है, और रिंग का पार्ट बन जाता है तो हम इसको कुछ ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ध्यान दीजिए, सिक्स मेंबर रिंग जिसमें वन के और टू के बीच में डबल बॉन्ड है ही, थ्री के और फोर के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, वन से सिक्स जुड़ा हुआ है और सिक्स एटम पर आने वाला है लोन पेयर, इस तरह से। फाइव एटम जो है अब रिंग का पार्ट बन चुका है और फाइव एटम के पास दो क्लोरीन एटम्स, इस तरीके से। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ये एक साथ होता है, बट आपको समझाने के लिए मैंने ऐसे लिखा है। इसके बाद तुरंत ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, Cl माइनस यहां से बाहर हो जाता है और दोबारा ये एरोमेटिसिटी रीगेन कर लेता है। और यही कारण है कि यहां पर पाई बॉन्ड पर हमने एडिशन करवाया। तो सोचने वाली बात यह है कि आ, अगर हमारे पास एक फाइव मेंबर रिंग थी तो वो किसमें कन्वर्ट हो गई, सिक्स मेंबर रिंग में। इसका मतलब ये सी सी एल टू वाला जो कार्बन है ये रिंग का क्या बन गया है, पार्ट बन गया है। ये कौन से नंबर का कार्बन है, ये पांच नंबर का कार्बन है, ठीक है। ये फाइव नंबर का कार्बन जो है ये कहां से आया है, ये आया है डाइक्लोरोकार्बीन से। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जा सकते हैं, काफी सारे क्वेश्चंस इस पे बनते हैं, ठीक है। एक दो क्वेश्चंस मैं और आप लोगों को करा देता हूं। मान लीजिए कि हमें क्वेश्चन में दिया जाए कि एक साइक्लोपेंटाडाइन है और इसकी रिएक्शन को हमने करवाया किसके साथ, C H C L two F के साथ in the presence of base. तो आपको इसका प्रोडक्ट बताना है। सेकेंड क्वेश्चन, पीपीटी ईपीटी जो क्वेश्चंस होते हैं वो अच्छे तो होते हैं लेकिन उनमें हम चेंजेस नहीं कर सकते। पढ़ाते पढ़ाते कई बार क्या होता है चेंजेस करने रहते हैं तो वो पॉसिबल नहीं होते हैं। जो क्वेश्चंस आपको मैं करवा रहा हूँ इसीलिए मैं लिख करके करवा रहा हूँ, ठीक है। तो आप थोड़ा सा इसको देखें और इनको अटेम्प्ट करें और इन क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको बताता हूँ। पहले आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कर लीजिए, ओके। ये क्वेश्चंस आप लोग कर लीजिए, एक पॉज ले लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, तो मेरे ख्याल से आप लोगों ने, काफ़ी लोगों ने कर भी लिया होगा, सोच भी लिया होगा, या आप लोग इसको कर लीजिएगा। तो इसका ये आंसर आना चाहिए। I am sorry, इसमें क्लोरीन नहीं रहेगा, यहां पर आ जाएगा फ्लोरीन, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या होगा, जो रिएक्शन स्टेप है फर्स्ट वाली वो थोड़ी सी चेंज है। OH माइनस जो है H प्लस निकाल करके दो Cl एक F है, तो OH माइनस H प्लस निकाल करके H2 बना लेगा और यहां पर कार्बेनायन आ जाएगा। कार्बेनायन जो है ये स्टेबल तो है, मगर यहां से जब लीविंग ग्रुप जाएगा तो F नहीं जाएगा, क्या जाएगा, Cl जाएगा, ये बन जाएगा, ठीक है। तो ये तो स्टेप थोड़ी सी डिफरेंट हो गई, क्यों? क्योंकि Cl is better leaving group than F, ठीक है, इसलिए यहां से Cl माइनस लीविंग ग्रुप की तरह जा रहा है, F लीविंग ग्रुप की तरह नहीं जा रहा है, राइट। अब हम बात करते हैं कि इसकी रिएक्शन जब हम कराते हैं फाइव मेंबर रिंग से, आप जानते हो पहले H प्लस निकल जाएगा और यहां पर एनायन आ जाएगा, मैंने डायरेक्ट लिख दिया। और इसकी रिएक्शन अब होगी इस इलेक्ट्रोफाइल से, एडिशन करा के हम साइक्लिक थ्री मेंबर रिंग बना लें कुछ इस तरह से, तो जब ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, यहां से बॉन्ड ब्रेक होगा, तो यहां से लिविंग ग्रुप Cl जाएगा, F जाने वाला नहीं है। तो जब आपने इसकी नंबरिंग करके और प्रोडक्ट बनाने की कोशिश की होगी तो कुछ इस तरीके से प्रोडक्ट आएगा इसके अंदर। वन और टू के बीच में डबल बॉन्ड है, थ्री और फोर के बीच में बनने वाला है, और सिक्स पर आएगा लोन पेयर, यहाँ पर F है, यहाँ Cl है। तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो यहाँ से Cl चला जाएगा। इसलिए जो प्रोडक्ट बन रहा है हमारा वो बन रहा है फ्लूरोबेंजीन। क्या बन रहा है? फ्लूरोबेंजीन बन रहा है, क्योंकि ये वीकेस्ट लिविंग ग्रुप है। इन तीनों में से दो Cl एक F में से सबसे पुअर लिविंग ग्रुप है, तो वही बचेगा जो पुअरेस्ट लिविंग ग्रुप होगा, राइट। तो ये क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया है, और सेकंड क्वेश्चन और थर्ड क्वेश्चन के केवल मैं आंसर लिखूंगा, ये मैकेनिज्म आप लोगों को खुद करने हैं, राइट। तो मैं आपको बता देता हूं कि सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर है इसका ये आ जाएगा, और इसमें जो बचेगा वो बचेगा Cl, क्योंकि Cl है और दो Br है और पुअरेस्ट लिविंग ग्रुप यहां पे Cl है, तो वही बचेगा। यहां पर देखो थोड़ा सा मैंने और चेंज किया है, कार्बन की जगह नाइट्रोजन ले लिया, ये एरोमेटिक हो गया, एरोमेटिक हो गया तो रिएक्शन सेम ही होगी, और रिएक्शन सेम होगी तो यहां पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बनेगा, और यहां पर आ जाएगा क्लोरीन, राइट। तो ये कुछ रिएक्शंस हैं जो reimer tiemann reaction की तरह हैं, और reimer tiemann reaction अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, और इस रिएक्शन को आप जरूर पढ़ें। कुछ चीज़ें अगर आपने नोट नहीं की हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें, या फिर आप जरूर इसको अपनी कॉपी में ऐड करें। कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो उसको लिख करके देखें, और पैरा प्रोडक्ट जो मैंने बनाया था reimer tiemann reaction का, उसको आप लोग खुद मैकेनिज्म लिख करके देखें, जिससे कि आपको ये कंफर्म हो जाए। किसी तरह का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो आपको बिल्कुल सही करना है। Thank you very much.